शामली के कांधला थाना इलाके में छात्रा का गैंगरेप कर हत्या मामले के पीड़ित परिवार ने सपा नेताओं के एक दल के साथ लखनऊ में मुलाकात की। इस दौरान सपा नेताओं ने योगी सरकार पर आरोप लगाते हुए जमकर हमला बोला। सपा नेता राजेंद्र प्रसाद चौधरी ने कहा कि योगी सरकार पीड़ित परिवार को 25 लाख रुपए की मदद करे।
पीड़ित परिवार को मुकदमा निस्तारण होने तक अस्थायी सुरक्षा मिलनी चाहिए। पीड़ित परिवार के एक सदस्य को सरकारी नौकरी और पीड़ित परिवार को कृषि योग्य पट्टा और जिले में सरकारी आवास मिलना चाहिए। इसके साथ ही राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने यह भी मांग की है कि पीड़ित परिवार को सरकार 25 लाख रुपया दे, जिससे वो परिवार जिस हादसे से गुजरा है, वो दुख तो कभी कम नहीं होगा, लेकिन ये सरकार की जिम्मेदारी है कि वो 25 लाख रुपया पीड़ित परिवार को दे।
आपको बता दें कि बीते साल 13 दिसंबर को कांधला थाना इलाके में छात्रा का गैंगरेप कर हत्या कर दी गई थी, जिसके बाद से ही परिवार इंसाफ की उम्मीद लगाए बैठा है। लखनऊ से अनिल सैनी, Punjab Kesari टीवी।
माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav ji को।